How to build automatic villager farm in Minecraft और इस क्वेश्चन का आंसर तुम्हें मिल जाएगा इस वीडियो में तो ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। तो फिर ये है वो चीज़ें जो तुम्हें चाहिए होंगे ये बिल्ड बनाने के लिए। तो फिर चलो बिना किसी देरी के let's start the video. और ये बिल्ड बनाने के लिए तुम जो ये एरिया देख रहे हो, ये मुझे दो हिस्सों में स्प्लिट करना पड़ेगा। और फिर इधर तुम्हें ऐसे प्लेस कर देने हैं ग्लासेस और एक ब्लॉक का स्पेस रखना है तुम्हें इन दोनों के बीच में। और ऐसे ही मैं प्लेस कर दूंगा नाइन ग्लासेस और इस साइड को भी प्लेस कर दूंगा नाइन ग्लासेस और फिर इस साइड को भी प्लेस कर दूंगा नाइन ग्लासेस और फिर कनेक्ट कर दूंगा इन दोनों को। और ऐसे ही नाइन नाइन ब्लॉक्स प्लेस करने के बाद तुम्हें इसको तीन ब्लॉक्स के हाइट तक ले जाना है। और फिर ऐसा ही तुम्हें सेम टू सेम इस तरफ भी बना लेना है। तुम ये एरिया कितना भी चाहे बड़ा बना सकते हो, मैं ज़्यादा बड़ा इसलिए नहीं बना रहा क्योंकि मुझे इससे ज़्यादा बड़ा ज़रूरत नहीं है। तुम्हें ऐसा इस तरफ भी सेम टू सेम बना लेना है। और मैं एक चीज़ बताना भूल गया, ये बनाने से पहले इसके अंदर तुम्हें तीन विलेजर्स लाना है, एक साइड दो और एक साइड एक विलेजर लाना है तुम्हें ऐसे। और फिर तुम्हें इसके चारों तरफ एक एक ब्लॉक तोड़ देना है और उधर लैंटर्न प्लेस कर देना है। और तुम्हें ये लैंटर्न इसलिए प्लेस करना है ताकि इधर कोई ज़ॉम्बी स्पॉन ना हो सके, नहीं तो अपने विलेजर्स जो है वो मर जाएंगे। और फिर तुम्हें आ जाना है इसके अंदर और जो मिडिल वाला ब्लॉक है वो तुम्हें तोड़ देना है और उसके ऊपर एक प्लेस कर देना है स्लैब और फिर इसे वाटर लॉक करके इसके ऊपर प्लेस कर दो कॉम्पोस्चर। और फिर ऐसे ही सेम टू सेम तुम्हें इस तरफ भी कर लेना है। और अब अपने होई से इन्हें क्लाव कर दो तुम। और उसके बाद तुम्हें अपने जो क्राफ्ट्स है उन्हें प्लांट करना है। और मैं तुम्हें रिकमेंड करूंगा कि तुम अगर कैरेट और पोटैटोस प्लांट करोगे तो बहुत ही अच्छा होगा, क्योंकि कैरेट और पोटैटोस प्लांट करोगे तो तुम्हें कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा। बट अगर तुम ब्रेड बनाना चाहते हो और व्हीट प्लांट करोगे तो उसमें तुम्हारे कुछ प्रॉब्लम्स दिखाई देंगे, क्योंकि तुम्हें जो विलेजर्स है उनको फिर तुम्हें देना पड़ेगा ब्रेड्स और इसमें बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होगा। सो मैं तुम्हें रिकमेंड करता हूँ कि तुम बस पोटैटोस और कैरेट्स ही प्लांट करो। और अब तुम्हें ऐसा ही सेम टू सेम इस तरफ भी कर लेना है। फिर अपने जो क्राफ्ट्स है उन्हें प्लांट करने के बाद तुम्हें आ जाना है बीच में और फिर इसको इधर तीन ग्लासेस तोड़ लेने हैं और इस तरफ भी तीन ग्लासेस तोड़ लेने हैं तुम्हें। फिर आ जाना है इधर और इस ब्लॉक को तोड़ के प्लेस कर दो चेस्ट, और सामने के तीन ब्लॉक्स भी तोड़ दो और फिर इधर जाके चेस्ट के साथ इस हॉपर को कनेक्ट कर दो और इस हॉपर के साथ इधर भी एक हॉपर रख के कनेक्ट कर दो और इस साइड को भी एक हॉपर रख के कनेक्ट कर दो इसके साथ। और फिर तुम्हें ले लेने अपने रेल्स और इधर इसे ऐसे प्लेस कर दो रेल को हॉपर के ऊपर, इस साइड को भी प्लेस कर दो। और फिर तुम्हें प्लेस करना इधर तीन ब्लॉक्स या टेम्परेरी ब्लॉक्स होंगे, तुम कोई भी ब्लॉक यूज़ कर सकते हो।
और फिर तुम्हें साइड में लगा देना है ट्रैप डोर और उसे बंद कर दो। फिर इसके ऊपर भी ट्रैप डोर बंद कर दो और फिर ऐसे ही सेम इस साइड को भी करना है। और उसके बाद तुम्हें चले आना है दूसरी तरफ और एक विलेजर को इसके अंदर ले जाना है तुम्हें, ऐसे उसे पुश कर कर के ले जाओ। और बस अब तुम्हारा ये फार्म रेडी हो चुका है। तुम्हें जाना है अपने विलेजर्स को बोट से निकाल देना है और बस अब तुम्हें कुछ नहीं करना, तुम्हारा ये फार्म रेडी हो चुका है। पर ये जो फार्म है ये स्टार्टिंग में थोड़ा टाइम लेता है, क्योंकि जो विलेजर्स है उनका इन्वेंट्री फुल होना पड़ता है, उसके बाद ही ये फार्म काम करना स्टार्ट करता है। और तुम अगर चाहते हो कि ये फार्म जल्दी काम करना स्टार्ट करे तो तुम एक काम कर सकते हो, तुम जो है इन विलेजर्स को कुछ कैरेट्स और पटेटोस दे दो ताकि इनका इन्वेंट्री फुल हो जाए और ये फार्म जल्दी काम करना स्टार्ट कर दे। तो जैसे कि देख सकते हो मैं इन विलेजर्स को कैरेट्स दे रहा हूँ बहुत सारा और पटेटोज़ भी दे दूँगा, तो फिर ये जल्दी काम करना स्टार्ट कर देंगे क्योंकि इनका इन्वेंट्री फुल हो जाएगा। जैसा कि देख सकते हो ये विलेजर्स जो है इस विलेजर को खाना देने की कोशिश कर रहे हैं। और इधर देख सकते हो अपना जो हॉपर है बहुत ही जल्दी फुल हो रहा है कैरेट से और पोटैटोज से। सो गाइस टेंशन मत लो, तुम्हारे जो कैरेट्स और पोटैटोस है वो वापस आ जाएंगे बहुत ही जल्दी। और गाइस अगर ये वीडियो तुम्हारे काम आए तो don't forget to hit the like button. और तुम्हें अगर दूसरे फार्म्स के वीडियोस देखना है तो ये प्लेलिस्ट चेक करना बिल्कुल भी मत भूलना। और गाइस इस चैनल को सपोर्ट करने के लिए don't forget to hit the subscribe button. Bye bye, हम मिलेंगे दूसरे वीडियो में।